इसमें जितनी भी sensitivity सेटिंग आपको दिख रही है सब रिकॉइल कंट्रोल की ही है। लेकिन guys third person no scope, भाई मतलब ये sensitivity सेटिंग पूरे यूट्यूब पर आपको किसी ने नहीं बताई, किसी ने नहीं बताई है। मैं पूरा देख के आया हूँ, मैं खुद कंफ्यूज हो गया भाई ये क्या चीज़ है। मतलब तो है school message back again with new video. और गाइस आज का ये वीडियो मतलब लिटरली मैं खुद ही बता रहा हूँ कि क्वालिटी कंटेंट होने वाला है, क्योंकि मैंने उतने एफर्ट्स इस वीडियो में लगाए हैं कि भाई जो भी बंदा इस वीडियो को देखेगा इतना ज़्यादा नॉलेज गेन करेगा, वो किसी को भी सिखा पाएगा। इतनी सारी चीज़ें मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। और भाई कुछ चीज़ें ऐसी है जो पूरे यूट्यूब पर मैं खुद रिसर्च कराऊँ, किसी ने नहीं बताई है। तो गाइस ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, सीधे से कंटेंट के ऊपर हम लोग आते हैं। तो गाइस सबसे पहले तो यहाँ पर मैं ट्रेनिंग मोड में चला जाता हूँ और टीपीपी चूज़ करता हूँ, क्योंकि भाई टीपीपी में आप एफपीपी भी स्विच कर सकते हो। और मोस्टली जो 90% बंदे होते हैं वो टीपीपी ही खेलते हैं, तो जो चीज़ें हम कवर करेंगे वो टीपीपी कवर करेंगे आज। तो यार सबसे पहली चीज़ मैं यहाँ पर गन नहीं उठा रहा हूँ, सबसे पहले सबसे पहले मैं आपको चीज़ें समझा देता हूँ। तो यहाँ पर गन का आवाज़ आ रहा है तो हम थोड़ा दूर चल लेते हैं। तो गाइस यहाँ पर हम आपके लिए ऐसी जगह पे आ गए जहाँ से मतलब आपको गन की आवाज़ नहीं आएगी, जो नीचे बंदे मतलब आतंक मचाए पड़े उनकी आवाज़ आपको नहीं आएगी, तो डिस्टर्बेंस नहीं होगा। सबसे पहले चलता हूँ सेटिंग के अंदर, बेसिक के अंदर, और बेसिक में एम असिस्ट और पिक एंड फायर इनेबल करके रख देना, जो कि सबने किया होगा। sensitivity में चलता हूँ और यहाँ पर आपको सबसे पहला सेक्शन मैं समझाने वाला हूँ, कैमरा sensitivity फ्री लुक। तो ये चीज़ क्या है, कुछ लोगों को पता होगी आधी आधी चीज़ें, कुछ लोगों को नहीं भी पता होगी। तो सबसे पहले बता देता हूँ, third person camera. Guys video शुरू से लेके एंड तक आप देखने वाले हो तो आपको एक चीज़ बता दूं, जहाँ पे भी थर्ड पर्सन आएगा मतलब टीपीपी और फर्स्ट पर्सन आएगा मतलब एफपीपी, तो हमें दिमाग में रखना है थर्ड पर्सन, क्योंकि हम खेलते हैं टीपीपी, और अगर आप एफपीपी खेलते हो तो फर्स्ट पर्सन। तो थर्ड पर्सन मतलब जो कि टीपीपी होता है इसको हम जीरो कर देते हैं। Third person camera, camera sensitivity free look के अंदर जो है, तो इसके मैंने वन परसेंट कर दिया। अब देखो गाइज बंदा तो पूरा मतलब मूवमेंट तो कर रहा है, मतलब कुछ हुआ नहीं है, पूरा जीरो करने के बाद वन करने के बाद भी। तो ये चीज़ क्या हमने अभी हमने जो चीज़ वन की है वो क्या चीज़ थी, तो आपको समझा देता हूँ। चलो ठीक है, तो यहाँ पर हम आ जाते हैं, जो आपको आई बटन दिख रहा है गाइज, ये उसकी sensitivity सेटिंग है, ठीक है। वापस एक बार सेटिंग में चलता हूँ, sensitivity में चलता हूँ, अब इसको मैं हाई कर देता हूँ, ठीक है। अब देखिए गाइज आई बटन मूव कर रहा है, बिल्कुल मतलब तेज़ी से मूव कर रहा है। तो ये जो पूरा सेक्शन है गाइज, ये है एक आई बटन का section, camera sensitivity free look, ये पूरा की पूरा आई बटन का सेक्शन है। ये चेंज करोगे तो टीपीपी की होगी, ये ये वाला चेंज करोगे तो एफपीपी की होगी। लेकिन ये चीज़ क्या है, टीपीपी हो गई, एफपीपी हो गई, ये दोनों चीज़ें के लिए है। जब गाइज आप पैराशूट से कूदते हो और आई बटन आई बटन से देखते हो कि कहाँ कहाँ बंदे उतर रहे हैं, तो उस चीज़ के लिए हमें ये चीज़ काम में आ जाती है और ये कॉमन होती है एफपीपी और टीपीपी में। तो आई होप गाइज आपको जो फ्री लुक वाला सेक्शन है कैमरा सेंसिटिव वाला वो समझ में आ गया होगा। तो गाइज हमारा जो नेक्स्ट आ जाता है वो है कैमरा। और गाइज यहाँ पर कैमरा और एडीएस भाई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें होती है हमारे गेम प्ले के अंदर, क्योंकि यही हमारा गेम प्ले भाई सातवें आसमान तक पहुँचा सकता है और नीचे ज़मीन पर भी ला सकता है। तो सबसे पहली चीज़ थर्ड पर्सन नो स्कोप। तो गाइज इसके लिए मुझे चलना पड़ेगा सबसे पहले नीचे। तो गाइज यहाँ पर मैं आ गया हूँ। तो सबसे पहले आपको मैं समझा देता हूँ, सेंसिटिव में जाता हूँ और कैमरा का सेक्शन अब हम समझने वाले हैं। तो कैमरा ओनली कैमरा है, ठीक है, ध्यान रखना, ओनली कैमरा थर्ड पर्सन मतलब टीपीपी। तो मैं इसको जीरो कर देता हूँ। अब यहाँ पर देखना क्या हो रहा है, जॉयस्टिक जो है उससे मूवमेंट हो रही है, लेकिन जब मैं हिला रहा हूँ मतलब लेफ्ट राइट मूवमेंट कर रहा हूँ, कुछ और मत समझ लेना, जब लेफ्ट राइट मूवमेंट कर रहा हूँ अगर आप देख पा रहे होंगे तो बिल्कुल मूवमेंट नहीं हो रही है। तो इससे क्या होता है गाइज, आपकी जो मूवमेंट होती है, मतलब जब आप किसी पर रश करने जा रहे हो, किसी का टीपीपी ब्लॉक कर रहे हो, मतलब कोई आप, आपके ऊपर टीपीपी लेके बैठा है, आपको उसका टीपीपी ब्लॉक करना है, मतलब तोड़ना है उसका टीपीपी, जाके उसको मारना है घुस के, तो उस समय में आपको ये चीज़ बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। बिल्कुल लेफ्ट राइट मूवमेंट नहीं कर रहा बंदा, तो यही चीज़ लेफ्ट राइट के ऊपर नीचे भी मूवमेंट नहीं कर रहा है, तो मतलब जो कैमरा एंगल हम घुमाते हैं राइट हैंड के अंगूठे से, वही होती है ये वाली sensitivity setting third person no scope camera के अंदर। तो अब मैं इसको फुल कर देता हूँ। अब देखो गाइज कर रहा है मूव, तो ये वो चीज़ है। तो गाइज आपने third person no scope camera के अंदर जो थी वो तो समझ ली, और ये अगर आपकी हाई रहेगी तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा, है ना। देखिए आप मतलब आपकी जो मूवमेंट होगी भाई काफ़ी ज़्यादा फास्ट हो जाएगी, तो ये बहुत बढ़िया चीज़ है। ये जो मूवमेंट होती है आपकी काफ़ी ज़्यादा फास्ट हो जाएगी। तो सेंसिटिविटी में चलता हूँ वापस, और यहाँ पर red dot hologram aim assist, तो इसके लिए हमें चाहिए होगी गन। तो गाइस यहाँ पर मैं थोड़ा दूर आ गया हूँ, काफ़ी ज़्यादा गोलियों की आवाज़ आ रही थी तो इसलिए मैं थोड़ा दूर आ गया हूँ। तो अब अब मैं आपको समझा देता हूँ बाकी के जो बचे हुए सेक्शन है, red dot hologram aim assist. तो गाइस आप red dot three X, six X, two X, four X, eight X, मैं आपको रेड डॉट का समझाऊंगा, आप खुद से थ्री एक्स, सिक्स एक्स जितने भी इस बाकी बच्ची स्कोप है ना आप कर सकते हो। तो ये जो है ये बस कैमरा एंगल होता है, जिसमें आपको दिखाया नो स्कोप वाला कैमरा एंगल ये ऐसा घूमता है। तो बस रेड डॉट का जो है आप जब स्कोप इन करते हो और लेफ्ट राइट जो घूमता है, ऊपर नीचे जो घूमता है, वो होता है ये वाला red dot hologram aim assist वाला कैमरा एंगल। तो मैं इसको जीरो कर देता हूँ, स्कोप इन करता हूँ और देखो मैं कितना हिला रहा हूँ, हिल ही नहीं रहा बिल्कुल रेड डॉट, ठीक है ना। ये चीज़ होती है, ऊपर नीचे भी नहीं हो रहा है, लेफ्ट राइट भी नहीं हो रहा है। अब मैं अगर मैं इसको इस फुल कर देता हूँ या फिर मतलब जितना चाहिए उतना कर देता हूँ, देखिएगा इस काफ़ी ज़्यादा घूम रहा है। तो थोड़ा इसे कंट्रोल में रखना चाहिए, क्योंकि रेड डॉट जो है अपन क्लोज कॉम्बैट में यूज़ करते हैं, तो इसके लिए हमें ज़्यादा मूवमेंट की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो इतना काफ़ी है।
ठीक है, ये समझ गए आप, रेड डॉट का समझ गए। सेम चीज़ होती है बाकी बचे हुए स्कोप के साथ। तो गाइज आप समझ गए camera sensitivity free look, camera का जो एंगल होता है उसके जो स्कोप वाले एंगल होते हैं वो भी सब समझ गए, नो स्कोप भी समझ गए। अब बचा है गाइज एडीएस। तो एडीएस समझने के लिए भाई ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है, तो हमें जाना पड़ेगा वापस वहाँ पर जहाँ पे हमें स्कोप मिलेंगे। तो गाइज अब हम बात कर लेते हैं हमारा लास्ट वाला जो एडीएस sensitivity setting है जो सबसे इंपॉर्टेंट है उसके बारे में। तो गाइज एडीएस में देखो गाइज होता क्या है ना, एडीएस बोले तो वहाँ पर आप रिकॉइल कंट्रोल का पूरा आ जाता है। मतलब एडीएस में जितनी भी sensitivity setting आपको दिख रही है सब रिकॉइल कंट्रोल की ही है। लेकिन guys third person no scope, भाई मतलब ये sensitivity setting पूरे यूट्यूब पर आपको किसी ने नहीं बताई, किसी ने नहीं बताई है। मैं पूरा देख के आया हूँ, मैं खुद कंफ्यूज हो गया भाई ये क्या चीज़ है। मतलब ये देखो लिखा क्या है, आप खुद से ट्राई कर लेना। मतलब अगर मैं आपको ये चीज़ ना बताऊँ तो मुझे नहीं लगता आपको पता होगा, क्योंकि यहाँ पर देखो गाइस लिखा क्या है, थर्ड पर्सन नो स्कोप, ठीक है। थर्ड पर्सन मतलब क्या, टीपीपी। नो स्कोप मतलब क्या, नो स्कोप मतलब क्या, हर बंदे को नो स्कोप मतलब क्या होता है, आपके पास स्कोप नहीं है। लो भाई कोई फर्क पड़ रहा है, कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। sensitivity में दिया थर्ड पर्सन नो स्कोप, कोई फर्क नहीं पड़ रहा है ना। तो ये चीज़ है क्या, मतलब यही कन्फ्यूजन मेरे दिमाग में भी आया था एक बार के लिए जब मैं ये वीडियो बनाने के लिए पहले रिसर्च कर रहा था। तो अब मैं आपको बता देता हूँ। तो सॉरी मैं कोई और ही चेंज कर दिया। तो वापस से ADS third person no scope में ज़ीरो कर देता हूँ, मतलब वन कर देता हूँ। तो गाइज ये चीज़ क्या है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये आपकी जान बचा सकती है हर बार क्लोज कॉम्बैट में। अब देखो आप चीज़ नोटिस करना, बाद में मैं बताऊंगा। तो गाइज अगर आपने एक चीज़ नोटिस की होगी कि जो मेरा रिकॉइल है, अगर आपके नज़दीक कोई बंदा हो तो आप उसको कैसे मारोगे, ऐसे ही मारोगे। और भाई जब आप फायरिंग स्टार्ट करते हो ना, तब आपका जो ये क्रॉसियर होता है, तो ये क्रॉसियर का भी रिकॉइल कंट्रोल किया जाता है। रिकॉइल बोलो या फिर जो उसका जो मूवमेंट होती है क्रॉसियर की, फायरिंग स्टार्ट होने के बाद, फायरिंग स्टार्ट होने के बाद क्रॉसियर की जो पूरी मूवमेंट होती है, लेफ्ट राइट ऊपर नीचे रिकॉइल रिकॉइल जो भी आप बोलो, वो पूरी की पूरी इस sensitivity के लाइन से कंट्रोल होती है, बटन से कंट्रोल होती है। तो अभी जैसे आप देख सकते हैं, अगर मैं फायरिंग, अभी देखो गाइस अभी तो मूव कर रहा है, ठीक है, अभी तो पूरा मूव कर रहा है, लेकिन अगर मैं फायरिंग स्टार्ट करूँ तो मूव नहीं कर पा रहा हूँ, लेफ्ट राइट भी मूव नहीं कर पा रहा हूँ, ऊपर नीचे भी मूव नहीं कर पा रहा हूँ, ठीक है। अभी मैं इसको sensitivity में जाता हूँ और इसको मैं अच्छा खासा हाई कर देता हूँ, ठीक है। आप देखो पूरा की पूरा कंट्रोल में है। ये चीज़ मतलब बहुत मुझे लगा कि आपको समझानी चाहिए, किस किस कितने लोगों को ये चीज़ पता नहीं थी और ये चीज़ हेल्पफुल लगी मुझे ज़रूर से बताना, क्योंकि ये आपकी क्लोज कॉम्बैट स्किल्स को बहुत ज़्यादा इंप्रूव कर सकती है।
तो गाइज मैंने थर्ड पर्सन नो स्कोप तो समझा दिया एडीएस का, उसी के जैसा मतलब बाकी बच्चे कुचे भी है वो भी रिकॉइल के ही है। तो मैं यहाँ पर आपको थ्री एक्स का रिकॉइल कंट्रोल करके दिखा दूंगा कि कितनी चाहिए। तो यहाँ पर अगर मैं इसको ज़ीरो करता हूँ तो सबको पता है गाइस, ये चीज़ मैं मैं आपका ज़्यादा टाइम नहीं खाऊंगा क्योंकि ये नॉर्मल सी चीज़ थी, मेन चीज़ें जो थी मैं आपको समझा दिया हूँ। तो काफ़ी ज़्यादा नज़दीक से मार रहा हूँ मैं, थोड़ा सा दूर जाना चाहिए, ठीक है। तो sensitivity में जाते हैं और ट्राई करते हैं इसको कंट्रोल करने का। एडीएस में चले गए थ्री एक्स, ठीक है। रिकॉइल कंट्रोल करना है तो एडीएस की sensitivity सेटिंग को चेंज करना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं इसको अंदाजे से कर देता हूँ थर्टी वन, ठीक है। तो अभी भी थोड़ा बहुत ज़्यादा हमारा जो रिकॉइल है वो लेफ्ट राइट जा रहा है। तो लेफ्ट राइट जा रहा है तो हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर ग्रिप चेंज करना पड़ेगा। यहाँ पर आप यूज़ कर सकते हैं हाफ ग्रिप या फिर एंगल फोर ग्रिप। और रिकॉइल तो अच्छा खासा आ रहा है कंट्रोल में, और एमओ खत्म हो गई है वैसे। और गाइज उम्मीद करता हूँ कि भाई ये जो पूरी चीज़ें हैं कि आपको समझ में आ गई होगी। और गाइज मैं एडीएस की sensitivity आपको नहीं बताया, मैं चाहता हूँ भाई आप खुद से सेट करो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ज़्यादा से ज़्यादा एक मिनट लगेगा अगर आप खुद से ट्राई करो। और भाई जो चीज़ आप खुद से सीखोगे ना वो आपको कोई और बता के आपके दिमाग में नहीं जाएगी। तो गाइज I hope कि आपको वीडियो पसंद आया।